Hello students, welcome to electricalhub. तो आज का टॉपिक है फाइंड एरिया और Quadrature टॉपिक का है, जिसमें क्वेश्चन है show the area between the parabola y square equal to four x and x square equal to four a y is sixteen by three a square. मतलब कि ये हम लोग को वेरीफाई ये प्रूफ करना है, ठीक है। तो हम लोग को क्वेश्चन में दिख रहा है कि ये एक वाई स्क्वायर को इक्वल टू फोर एक्स है और एक तो x square equal to four a y है, मतलब कि यहाँ पे दो पैराबोला है, ठीक है। तो हम लोग दो पैराबोला बना लेंगे और इस इक्वेशन को देख करके क्या लग रहा है कि ये वाला पैराबोला एक्स एक्सिस के सिमेट्रिकल है, ठीक है। और इसके, इसको देख करके क्या लग रहा है, जब एक्स पावर टू इवन रहता है तो कैसा रहता है, वाई के सिमेट्रिकल बनता है एक तो पैराबोला, ठीक है। तो हम यहाँ पर पैराबोला बना लेते हैं एक तो ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस है और एक ठोक ऐसे बनेगा और एक हम लोग का ऐसे बनेगा, ठीक है। तो ये बन गया हम लोग का। तो हम लोग को इस पार्ट का एरिया निकालना है। ये एक्सिस, ये जो है पैराबोला, इसका नाम क्या है, मैं यहाँ नेमिंग भी कर दे रहा हूँ। ये है y square is equal to four a x, ठीक है। ये y equal to four a x है और ये वाला जो है ये है x square equal to four a y, ठीक है। ये, ये हमारे दो ठो पैराबोला है और हम लोग को ये इस, इस पोर्शन का एरिया निकालना है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग को ये तो लिमिट पता है यहाँ की, अपर लिमिट और लोअर लिमिट, ये क्या है जीरो कॉमा जीरो है, लेकिन ये पॉइंट का एक्सिस हम लोग को नहीं पता है। तो हम लोग अभी ये इस पॉइंट का एक्सिस निकालेंगे पहले। तो यहाँ पास लिखेंगे पुट, आई होप आप लोगों को विजिबल हो, पेन थोड़ी लाइट है। Put x equal to two root a y in equation y square is equal to four a x, मतलब कि ये y square equal to four a x जो है उसमें एक्स की value two root a y लिखनी है इससे, ठीक है। इसके हिसाब से x equal to two root a y हो जाएगा, इसमें डाल देंगे तो यहाँ पास क्या आ जाएगा, y square is equal to four a two root a y, ठीक है। इसको हम लोग अगर चाहें तो फोर इंटू टू कितना हो जाएगा, ये एट हो जाएगा, eight a root a y, ऐसा हो गया है ना। और अगर हम लोग ये रूट निकालना चाहें तो यहाँ पास एक और स्क्वायर लग जाएगा, ये कितना हो जाएगा फाइव ए वाई पावर फोर हो जाएगा और ये एट जो है ये सिक्सटी फोर बन जाएगा, एट का स्क्वायर, और ये ए का भी स्क्वायर हो जाएगा और ये रूट हट गया तो ए वाई हो गया, है ना, इक्वल टू जीरो है। इसको हम लोग लिख सकते हैं y power four equal to sixty four a cube y, ठीक है, या फिर y power four minus sixty four a cube y, ऐसा लिख सकते हैं हम लोग। अब इसमें हम लोग को कॉमन क्या निकल रहा है, एक वाई कॉमन निकल जाएगा, ये इक्वल टू जीरो है, ठीक है। अब इसमें कॉमन क्या निकल रहा है, एक वाई कॉमन निकल गया तो यहाँ पास आ जाएगा वाई बाहर कॉमन, फिर y cube minus sixty four a cube equal to zero. और इस इक्वेशन से हम लोग देख सकते हैं कि एक वाई की वैल्यू है ज़ीरो और एक वाई की वैल्यू है फोर ए, ठीक है। ये हमारी दो ठो वाई की वैल्यू आ गई। तो इस, इस पॉइंट का हम लोग को क्या मिल गया, ये हो गया four a comma four a, है ना। तो उस हिसाब से जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन वो क्या है, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, एक ये है ज़ीरो कॉमा ज़ीरो और एक ये है four a comma four a, ठीक है। इसको हम लोग ओ से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, डिनोट कर रहे हैं, और इसको हम लोग ए से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है, रिप्रेजेंट कर रहे हैं ए से, इस पॉइंट को और इस पॉइंट को ओ से। ये हो गए। अब हम लोग को area निकालने में ईजी पड़ जाएगा क्योंकि हम लोगों को लिमिट मिल गई है। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे गिवन अ पैराबोला, पैराबोला नहीं पैराबोलास, ठीक है, दो है यहाँ पर, बाउंडेड रीजन, बाउंडेड रीजन क्या है, ओ ए है ना, ये दो बाउंडेड रीजन है इस पॉइंट से, and a strip parallel to Y axis. अब यहाँ पर क्या करेंगे, एक पतला सा स्ट्रिप लेंगे, है ना, जो कि वाई एक्सिस के पैरेलल है, ठीक है। अब फिर अब हम लोग इजीली यहाँ से निकाल सकते हैं। तो हम लोग की जो लिमिट है एक्स की, एक्स इक्वल टू ज़ीरो है, to x equal to four a है, ठीक है। और हम लोग को फॉर्मूला क्या है area निकालने का पैराबोला में, area equal to integration of zero to four है, ये तो लिमिट हो गई, ठीक है। फिर अंदर क्या रहेगा, y one minus y two d x, ये है। लेकिन हम लोग को वाई वन और वाई टू भी तो पता करना है, तो वाई वन मतलब अपर वाला होता है, अपर लिमिट। तो इस, इस पैराबोला में देखिए, ये जो अपर लिमिट है ये कौन से पैराबोला में इंक्लूड है, इसमें y square equal to four x वाले में है, है ना। तो इस हिसाब से वाई वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू रूट ए एक्स, ये वाला पहला रहेगा अपर वाला। और लोअर मतलब कि इसका लोअर लिमिट क्या है, ये है लोअर लिमिट, और ये किस पैराबोला का है, इस वाले का है, जिसके इक्वेशन क्या है x square equal to four a y. उस हिसाब से वाई का अगर निकालना चाहें तो वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा, x square upon four a, ये हो जाएगा, है ना। अब इसमें हम लोग पुट कर देते हैं वैल्यू एक्स और वाई की सारी, फिर देखते हैं क्या आता है। तो यहाँ पास हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ ज़ीरो, ये फोर ए, वाई वन की वैल्यू क्या है टू रूट ए एक्स, तो यहाँ पास लिखेंगे two root a x minus x square upon four a d x, ये हो गया। यहाँ ब्रैकेट है ऐसे। अब इसको हम लोग इंटीग्रेट करते हैं, तो उससे पहले इसको एक और तरीके से तरीके से सिंप्लीफाई कर लेते हैं ताकि इंटीग्रेशन में ईजी बने। यहाँ पर लिखेंगे ज़ीरो से फोर ए, ये हो गया। अब ये जो है फोर ए और टू रूट ए एक्स है ना, तो यहाँ पर हम लोग इसको two a one by two ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। फिर माइनस, और ये एक्स जो है इसको कैसे लिख सकते हैं, ये माइनस नहीं इंटू है, ठीक है, माइनस नहीं है इंटू है, x one by two, root हटाए हैं समझ लीजिए आप, रूट हटाए हैं तो ये आ गया हम लोग का, ठीक है, यह है। अब इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, इसका ये तो as it is upon four a, ठीक है, ये ए है, ये और डी एक्स, इतना हो गया। अब हम लोग इसको इंटीग्रेट करते हैं और देखते हैं कि क्या आता है। हम लोगों ने अभी सिंप्लीफाई किया है, तो यहाँ पास आ जाएगा इक्वल टू में two a one by two, ये तो एज it is हो गया, और इसका इंटीग्रेशन करेंगे ये हो जाएगा x three by two upon three by two, ये हो गया, और ये माइनस, और इसका क्या हो जाएगा वन अपॉन फोर ए, ये तो अलग कांस्टेंट हो गया, और ये एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा एक्स क्यूब बाई थ्री, इतना हो गया, और लिमिट क्या है ज़ीरो से फोर ए है, ठीक है, इतना हो गया, ये इंटीग्रेट हो गया हमारा टर्म। अब हम लोग इसको वैल्यू को अंदर डालेंगे, तो यहाँ पास वैल्यू जब अंदर डालेंगे ये क्या आ जाएगा, इसका वैल्यू हो जाएगा ये four by three a one by two, ये कैसा है फोर बाई थ्री, ये थ्री बाई टू है, इसे मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर जा करके तो क्या हो जाएगा, फोर बाई थ्री हो जाएगा, four by three a power one by two, ठीक है, ये वन बाई टू है ए का पावर, और अंदर क्या रह जाएगा एक्स थ्री बाई टू का, और इसमें लिमिट रहेगी ज़ीरो से फोर ए, ठीक है। फिर वैसे ही ये क्या है one upon four a x cube upon three, तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन ट्वेल्व ए बाहर निकाल दो और अंदर क्या रह जाएगा एक्स क्यूब, जिसकी लिमिट रहेगी ज़ीरो से फोर ए, ठीक है, इतना हो गया। अब इसको हम लोग, मैं यहीं पर लिख दे रहा हूँ, इसको हम लोग यहाँ पास अगर फिर से लिखना चाहें वैल्यू पुट करेंगे लिमिट की जीरो फोर ए अंदर डालेंगे, जीरो डालेंगे तो पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, इसमें भी जीरो डालेंगे तो पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, तो मतलब सिर्फ हम लोग को अपर लिमिट डालना है इसमें, ठीक है। तो अपर लिमिट डाल देते हैं four by three a one by two और यहाँ four a three by two, ठीक है, फिर minus one by twelve a ऐसा किए और अंदर फोर ए डालना है, ठीक है, तो यहाँ फोर ए का क्यूब थ्री बाई टू ऐसा हो गया, ये हो गया हमारा। अब हम लोग इसको सिंप्लीफाई करते हैं, नहीं इसमें तो सिर्फ फोर ए रहेगा अपॉन पावर क्यूब रहेगा बस, और कुछ नहीं रहेगा, ठीक है। इसमें तो क्यूब था तो थ्री बाई टू नहीं सिर्फ थ्री रहेगा, इतना हो गया। अब इसको हम लोग सिंप्लीफाई कर लेते हैं इस पार्ट को, ये जो पार्ट है इसको हम लोग हम लोग का वैल्यू पुट कर दिए, यहाँ से तो बहुत आसान होगा करना। देखिए अब क्या होगा यहाँ पास, इसको ये four by three a one by two ये ऐसी छोड़ दिए इतना part, four a power three by two जो है मतलब कि इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, देखिए जैसे कि four power three by two है, इसको हम कैसे लिखते हैं four into four into four ऐसा लिखे पावर वन बाई टू ऐसा लिख सकते हैं, है ना। तो four into four into four कितना होता है, ये फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, है ना, सिक्सटी फोर हुआ। और सिक्सटी फोर को अगर रूट मतलब सिक्सटी फोर और वन बाई टू को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, रूट बना सकते हैं, है ना। तो सिक्सटी फोर का रूट कितना हो गया हमारा, अगर ये निकालेंगे तो ये हो गया एट, है ना। तो मैं यहाँ डायरेक्ट एट लिख रहा हूँ, किसका पार्ट, ये four a three by two का, तो यहाँ पास एट एट हो जाएगा और ए का थ्री बाई टू, ए के पावर में तो थ्री बाई टू रहेगा ही, है ना, इसका तो किया नहीं हमने, सिर्फ कांस्टेंट जो फोर है उसका किए, तो eight power eight into a power three by two इतना हो गया। फिर ये माइनस साइन, अब इसका करेंगे तो ये फोर बाई ट्वेल्व जो है ये फोर कट जाएगा और ट्वेल्व कट जाएगा तो कितना हो जाएगा वन बाई थ्री हो जाएगा, है ना। अच्छा एक मिनट, ये फोर पावर थ्री है तो ये कितना हो गया, पहले इसको अंदर करना भी तो पड़ेगा ना, फोर पावर थ्री कितना हो जाएगा, ये हो गया सिक्सटी फोर। अब सिक्सटी फोर को ट्वेल्व से काटेंगे तो ये कितना हो जाएगा सिक्सटीन बाई थ्री हो जाएगा, है ना। और यहाँ एक ए है और ये ए क्यूब है, तो एक ए कट गया और ये ए क्यूब में से एक ए कट गया तो ये हो गया ए स्क्वायर, इतना हो गया, ठीक है। अब इसको हम और रीसिम्प्लीफाई कर लेते हैं तो यहाँ पास क्या आ जाएगा, ये कितना है four into eight thirty two, thirty two by three, ठीक है, थर्टी टू बाई थ्री और a one by two plus into a three by two, ये क्या हो जाएगा ए स्क्वायर हो जाएगा, ये ए स्क्वायर हो गया माइनस ये sixteen a square by three, ये नीचे डिनोमिनेटर सेम है थ्री थ्री, तो थर्टी टू माइनस सिक्सटीन करेंगे, ये कितना हो जाएगा sixteen a square by three unit square. और यही हम लोगों को प्रूफ करना था, देख लीजिए यहाँ पर हम लोगों को यही प्रूफ करना है sixteen by three a square, और हम लोगों ने ये प्रूफ कर दिया यहाँ पर। तो ये था हमारा आंसर, ठीक है, थैंक यू.